नमस्कार, स्वागत है एक नई वीडियो में। Accelya Solutions के रिजल्ट आ चुके हैं। एविएशन इंडस्ट्रीज़ पे पूरा एक तरह से काइंड ऑफ मोनोपोली टाइप का है। इंडियन का आईटी कंपनीज के हिसाब से देखें तो लिस्टेड पीयर में इसका कोई पीयर नहीं है जो एविएशन में इतना ज़्यादा है। सारे एविएशन के एयरलाइंस के बड़े क्लाइंट्स हैं, उनके लिए सॉफ्टवेयर सॉल्यूशंस प्रोवाइड करते हैं। रिजल्ट आ चुका है, आइए एक बार देख लेते हैं। देखिए रिजल्ट नंबर इनके जो पब्लिश हुए हैं, मैं, मैंने तीन चार बार पढ़े, मैंने बार बार रिपीट करके पढ़ा। जरूरत क्यों जरूरत पड़ी, जब इन्होंने एक्वायर किया था एक नया बिजनेस तो वहाँ एक्सेप्शनल आइटम था जहाँ लॉस हुआ था तीन हज़ार तीन सौ छत्तीस करोड़ का। अंडरस्टैंडेबल था, आ, उनको वो पेमेंट पर प्रोवाइड करनी होती वो प्रोवाइड की थी, लेकिन उसके बाद से कोई भी एक्सेप्शनल आइटम नहीं है, कहीं ऐसा कुछ पे किया नहीं। नंबर देखोगे तो आप ईयर ऑन ईयर एकदम आइडेंटिकल है, कोई फ़र्क ही नहीं आ रहा है। इनकम रेवेन्यू से इतनी आ रही है, अगर आप इन्फ्लेशन से एडजस्ट करोगे तो भी नहीं है। नंबर थोड़े कॉम्प्लेक्स हो जा रहे हैं अगर यहाँ पे देखेंगे तो, तो स्क्रीनर पर चलते हैं, बट अगेन कुछ भी फ़र्क आपको दिखाई देगा। अगर, अगर आप ईयर ऑन ईयर देखोगे तो 127 करोड़ थे लास्ट ईयर, इस साल वन ट्वेंटी सेवन करोड़। अगर क्वार्टर क्वार्टर कंपेयर करोगे तो ये हल्का सा कम भी है, एक करोड़ कम है। सिमिलरली अगर आप देखोगे EBITDA year on year quarter quarter कुछ भी फ़र्क नहीं है। नेट प्रॉफिट देखोगे quarter quarter year on year कुछ भी फ़र्क नहीं है। ईपीएस में बहुत माइन्यूट फ़र्क है year on year quarter quarter दोनों। तो नंबर में ऐसा कुछ भी एक्सेप्शनल नहीं निकल के आया जिसको देख के आप कहोगे कि हाँ बहुत स्पार्कलिंग नंबर है। कोई ऐसे ही कमेंट्री भी नहीं आई जहाँ कंपनी आगे के लिए पॉजिटिव थी नेगेटिव थी। बहुत ही डल रिजल्ट है। I don't think कि मार्केट को ये रिजल्ट पसंद आएगा। आइए चलिए चार्ट में चलते हैं। Accelya Solutions को हम पहले भी ले चुके हैं और पहले भी हमने इसकी एनालिसिस कर रखी है, तो पुरानी ड्राइंग जरूर है, मेरा सेल्फ इंटरेस्ट जरूर हो सकता है, तो आप इसमें ध्यान दीजिएगा। फिलहाल आप शॉर्ट फॉर्म में देखोगे तो इस पॉइंट पे इसने सपोर्ट लिया काफ़ी बार, फिर सपोर्ट लेने की कोशिश की, ये फॉल था बहुत ही शार्प था, लेकिन फिर यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर गया। तो इस पॉइंट पे लॉन्ग टर्म पे भी सपोर्ट है जो अभी हमको नहीं दिख रहा है, पर अब जब चार्ट बड़ा करेंगे तो दिखाई देगा। इस लाइन जो ये 1627 की लाइन है, 1630 मान लीजिए आप, इसकी कुछ वैल्यू है। पर फिलहाल रिजल्ट ख़राब है। कल अगर गैप डाउन होकर वापस इस लाइन को ब्रीच भी कर देता है तो मुझे कोई भी सरप्राइज़ नहीं होगा। आ, अगर आप डेली बेस पे देखोगे 50 डे में उसके भी नीचे है, 100 डे में करोगे तो उसके भी नीचे है, 200 डे में जस्ट उसका सपोर्ट लिया हुआ है, तो बहुत दूर नहीं है 200 डे में, तो ऐसा नहीं कि बहुत ही सपोर्ट नहीं है, बट I don't जिससे आपका रिजल्ट है, मुझे लगता है कि 200 डे का सपोर्ट भी इसको रखेगा। हमारी ड्राइंग पुरानी है तो हमको देखने को मिलेगी, पर उससे पहले अगर आप वीकली बेस पे देखोगे तो वीकली बेस पे अगर आप एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करोगे ऐसी फॉलिंग ट्रेंड लाइन टाइप की और इसको एडजस्ट करोगे ऐसे, तो देखोगे कि लगातार इसका जो रेजिस्टेंस है वो नीचे आ रहा है। यहाँ पहले रेजिस्टेंस वीकली बेस पे याद रखिएगा, ये रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस और नीचे की तरफ जा रहा है। लेकिन अगर आप एक और एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करो कुछ इस तरह से, जिसने इसका बार बार सपोर्ट लिया, तो सपोर्ट भी इसका अगल बगल ही है, ऐसा नहीं है कि कहीं डाइवर्जेंस नहीं है। तो अगर आप सिर्फ इस कैंडल को देखोगे तो सीधा यहाँ से जा रही है और तो ये कुछ पेनेंट टाइप का फॉर्मेशन बना रही है। आइडियली इसको ऊपर जाना चाहिए था, कंटिन्यूएशन होना चाहिए था, पर रिजल्ट सपोर्टिव नहीं है। हाँ, टाइटली कंट्रोल ज़रूर है जहाँ सेवेंटी फोर परसेंट प्रमोटर ग्रुप के पास ही है। अगर आप इसके रिजल्ट में चलोगे, Accelya के इन्वेस्टर्स में चलोगे, तो ऑलमोस्ट सेवेंटी फाइव परसेंट प्रमोटर ही लेके बैठा है। तो ऐसा नहीं है कि इसका स्टॉक नीचे जाएगा ऊपर जाएगा, लेकिन F I S D I S की भी बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है नहीं, या तो प्रमोटर्स ही हैं या पब्लिक है। पब्लिक में भी प्लूटस के पास पाँच परसेंट से ऊपर का शेयर होल्डिंग है और नंबर ऑफ शेयर होल्डर देखोगे वो भी काफ़ी कम है। तो ऐसे में शेयर का ऊपर जाना, प्राइस का ऊपर जाना बहुत कॉमन है और जब नीचे जाता है तो नीचे जाना भी बहुत ही शार्पली मूव का है, बेसिकली मूव बहुत शार्प होंगे। बट हमको सपोर्ट पता होना चाहिए कहाँ पर है और रेजिस्टेंस, तो दोनों ट्रेंड लाइन आप पॉज करके ड्रॉ कर लीजिएगा। फिफ्टी डेमा आप ऑन करोगे देखोगे फिफ्टी डेमा पर ही इसने सपोर्ट लिया हुआ है वीकली बेस पर, तो डेमा नहीं वेमा कहेंगे, सौ हंड्रेड वेमा के ऊपर देखिए, हंड्रेड वेमा का जब जब सपोर्ट लिया है वहाँ से बाउंस जरूर किया है तो वापस नीचे भी आ सकता है। तो फिर इसीलिए फिफ्टी वेमा पे मेरा सपोर्ट बहुत ज़्यादा है भी नहीं, आराम से ये टू हंड्रेड वेमा के आसपास आ सकता है। बट हमने क्या ड्राइंग की थी, मंथली बेस पे चलते हैं। मुझे मंथली, आपको जैसे मैं पहले भी बताया कि मुझे मंथली बेसिस पे चार्ट, कैंडल पैटर्न ये सब बहुत पसंद है। तो अगर आप देखोगे तो मंथली बेसिस पर इसने बहुत अच्छा कप हैंडल बनाया था, लगातार हायर हाई बना रहा था। अगर आप देखो तो ये एक हाई है, ये एक हाई है, इसका अगला हाई ये हुआ, उसका अगला एक हाई ये हुआ। तो अभी भी एक देखोगे तो काइंड ऑफ अप ट्रेंड में ही है, आप पूरी तरीके से इसको डाउन ट्रेंड में भी नहीं कह सकते। बट पॉइंट ये है कि इसका पैनल के टारगेट से इसको पच्चीस सौ के आसपास जाना था, जो कि इक्कीस सौ से ही नीचे जा चुका है। तो रिजल्ट ख़राब है, कमेंट्री ऐसी पॉजिटिव नहीं है और एविएशन सेक्टर में भी ऐसा कुछ बूम नहीं आ रहा है जहाँ बहुत मूवमेंट होगा। तो अनलेस कल बाइंग इंटरेस्ट आएगा, ये वापस मुझे लगता है ये सोलह सौ तीस को ब्रेक कर देगा, जो मैं कह रहा था कि आपको मंथली बेस पे देखोगे तो आएगा। याद रखिए मंथली बेसिस कैंडल है, बट हमको समझना पड़ेगा, हमको पॉजिटिव नेगेटिव सिनेरियो चाहिए होते हैं। अगर हायर हाई बनाएगा तो देखेंगे, बट अगर लोअर हाई मेरे को लगता है कि ये सोलह सौ तीस की जो लाइन है, सपोर्ट लाइन है, ये टूट जाएगी आराम से। ये तेरह सौ चौदह सौ में के पास आके एक बार फिर जरूर टेस्ट करना चाहेगा, अनटिल अनलेस कुछ ऐसा हो जाए, कुछ बोनस अनाउंस कर दे, कुछ इस तरह से अनाउंस करें जो अभी मार्केट में इसकी खबर नहीं है। तो रिजल्ट अच्छा नहीं है, बहुत अच्छा नहीं है, बहुत ही डल वीक है, बट हाँ प्रमोटर शेयर होल्डिंग 75% है, तो पब्लिक शेयर्स में से ही खरीदना बेचना है, तो इस बात को याद रखेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो हेल्प करिए छोटे चैनल को ग्रो करने में, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।